Hey guys, welcome back to my channel Sahu science classes. मैं हूं आपकी नीरू मैम और जैसा कि आप सबको पता है कि हम क्लास टेन में कौन सा चैप्टर पढ़ रहे हैं, अम्ल, क्षार और लवण। और उसमें जो आज का हमारा टॉपिक है वो है सोडियम बाइकार्बोनेट। क्या है? Sodium bicarbonate. ये सोडियम बाइकार्बोनेट जो होता है इसी को हम सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट भी बोलते हैं। तो आज हम सोडियम बाइकार्बोनेट के बारे में पढ़ेंगे और इसके बारे में पूरा पढ़ेंगे, इसके गुण क्या होते हैं, इसके उपयोग क्या होते हैं, और उसके बाद आप इसे कॉपी में नोट डाउन कीजिएगा। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो आज का जो टॉपिक है वो है बेकिंग सोडा या फिर खाने का सोडा, या इसी को हम सोडियम बाइकार्बोनेट या सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट कहते हैं। क्या नाम है इसका? इसका नाम है बेकिंग सोडा, ठीक है, या फिर खाने का सोडा, ठीक है, या फिर सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट या सोडियम बाइकार्बोनेट। ठीक है, तो सबसे पहले हम इसको बनाने की विधि पढ़ते हैं कि किस तरीके से बनाया जाता है। ठीक है, तो सबसे पहले हम इसको बनाने की विधि पढ़ते हैं। तो बनाने की विधि में बोला गया है कि अमोनिया गैस, अमोनिया गैस का फॉर्मूला होता है एन एच थ्री। क्या होता है? N H three. मैं जितने फॉर्मूले बता रही हूँ उतने अच्छे तरीके से आपको याद होने चाहिए। ठीक है, तो अमोनिया गैस से, ठीक है, अमोनिया गैस से संतृप्त नमक, नमक क्या होता है? एन ए सी एल। क्या होता है नमक? एन ए सी एल। ठीक है, तो अमोनिया गैस से संतृप्त नमक के सांद्र विलयन में, सांद्र विलयन मतलब गाढ़ा विलयन, ठीक है, तो अमोनिया गैस से संतृप्त नमक के विलयन में आपको सी ओ टू गैस प्रवाहित करनी है। तो क्या क्या लेना है? एन ए सी एल लेना है, अमोनिया गैस लेनी है, एन एच थ्री लेनी है, और उसमें क्या प्रवाहित करनी है? कार्बन डाइऑक्साइड गैस। ठीक है, प्रवाहित करने पर सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट या फिर सोडियम बाइकार्बोनेट प्राप्त हो जाता है। क्या क्या लेना था हमको? हमको लेना था अमोनिया गैस, हमको लेना था संतृप्त नमक और हमको लेना था सी ओ टू, और इन तीनों को मिलाकर हमको क्या प्राप्त हो जाएगा? सोडियम बाइकार्बोनेट या सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। रिएक्शन देख लेते हैं। अब हमने लिया है N A C L plus H two O, क्योंकि हमने एन ए सी एल का विलयन बनाया है तो हमने N A C L plus H two O ले लिया। सी ओ टू गैस हम इसमें प्रवाहित करेंगे और अमोनिया से हमने इसे संतृप्त कराया है। अब हमें कैसे प्राप्त होगा और क्या प्राप्त होगा वो हम देखते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हमें दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर हमें प्राप्त हुआ है N H four C L, जिसको हम बोलते हैं अमोनियम क्लोराइड। क्या नाम है इसका? इसका नाम है अमोनियम क्लोराइड। मैं लिख देती हूँ यहाँ पर अमोनियम क्लोराइड। ठीक है, अमोनियम क्लोराइड बोलते हैं इसको, सॉरी फॉर that. तो इसको अमोनियम क्लोराइड बोलते हैं। ठीक है, इसके बाद इससे आपको क्या प्राप्त हो जाता है? इससे आपको साथ में प्राप्त होता है आ, सोडियम बाई कार्बोनेट। कैसे प्राप्त होता है वो भी देख लेते हैं। देखिए, सबसे पहले ये एन ए सी एल है, ये Na plus में टूटेगा, ठीक है, और Cl minus में टूटेगा। किस में टूटेगा? Na plus और Cl minus.
इसके बाद ये जो एच टू ओ दिखाई दे रहा है आपको, ये कैसे टूटेगा? ये जो एच टू ओ है वो H plus में टूट जाएगा। किस में टूट जाएगा? H plus में टूट जाएगा, ठीक है। और साथ में आपको दे देगा OH माइनस, ठीक। इसके बाद ये जो अमोनिया गैस आपको दिखाई दे रही है, ये अमोनिया गैस इस H plus को अपने साथ ले जाएगी और क्या बन जाएगा? एन एच फोर प्लस, यही तो बनेगा। ये अमोनिया गैस इस H plus को अपने साथ ले जाएगी और क्या बना लेगी? एन एच फोर प्लस। और क्योंकि इसके ऊपर पॉजिटिव का चार्ज है तो ये कहाँ पे जाएगी? ये नेगेटिव वाले पर जाएगी। तो ये क्या करेंगे, अब ये इसका H plus और अमोनिया गैस दोनों ने मिलकर क्या बनाया था? एन एच फोर प्लस, ठीक है। अब इस एन एच फोर प्लस ने किसके पास गया? Cl के पास गया और क्या बना लिया? Ammonium chloride. क्या नाम है इसका? Ammonium chloride. इसको हम बोलते हैं अमोनियम आयन। क्या नाम है इसका? Ammonium ion. और ये क्लोराइड से मिल जाएगा और क्या बना लेगा? अमोनियम क्लोराइड, ठीक है। अब साथ में हमारे पास बचा क्या? अब हमारे पास बचा Na, ठीक है, जो कि यहाँ पर खाली था, सी ओ टू बचा, ठीक है, और साथ में हमारे पास OH माइनस बचा था, यही तो बचा था हमारे पास, OH माइनस बचा था, सी ओ टू बचा था, Na बचा था, ठीक है। अब सी ओ टू क्या करेगा? इस OH के साथ रिएक्शन करेगा और Na के साथ रिएक्शन करेगा और क्या बना के दे देगा आपको? N A H C O three, C O two और ये साथ में ऑक्सीजन क्या बन गया? सी ओ थ्री माइनस, जिसको आप टू माइनस, जिसको हम कार्बोनेट आयन बोलते हैं, प्लस एन ए एच जो है वो इसके साथ जाकर जुड़ जाएगा और हमें क्या प्राप्त हो जाएगा? Sodium bicarbonate. एक बार फिर से इस रिएक्शन को देख लेते हैं। सबसे पहले N A C L जो है वो Na plus में और Cl minus में टूटेगा, ठीक है। इसके बाद ये एन एच थ्री जो है और ये H plus जो है वो OH माइनस साथ में टूट जाएगा एच टू ओ, ठीक है। उसके बाद में एन एच थ्री क्या करेगा? इस H plus के साथ रिएक्शन करेगा, एन एच फोर प्लस बनाएगा, साथ में ये जो Cl है वो साथ में जुड़ जाएगा और क्या बन जाएगा? N H four C L, ठीक है। बाकी बचा है आपके पास Na, आपके पास बचा है सी ओ टू और आपके पास बचा है OH, ये सब मिल जाएंगे और मिलकर क्या बना लेंगे? N A H C O three, जिसको हम सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट कहते हैं। तो इस तरीके से आपको सोडियम बाइकार्बोनेट या सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट मिल जाता है। कैसे कैसे मिल जाता है? अमोनिया गैस को आपको N A C L के संतृप्त विलयन में या सांद्र विलयन में डुबा प्रवाहित करना है सी ओ टू गैस को, और उसके बाद आपको अमोनियम क्लोराइड और N A H C O three प्राप्त हो जाएगा। अब आते हैं हम इसके गुणों पर, इसके गुण लिखने हैं हमें, ठीक है। सबसे पहला, ये एक सफ़ेद क्रिस्टलीय ठोस पदार्थ होता है, सफ़ेद रंग का होता है, क्रिस्टलीय अवस्था में होता है। जैसे नमक देखा है ना आप सबने, वो क्रिस्टल अवस्था में होता है, इसे क्रिस्टल अवस्था बोलते हैं। तो ये सफ़ेद होता है, क्रिस्टलीय अवस्था में होता है और ठोस पदार्थ होता है, ठीक है। दूसरी बात, ये जल में अल्प विलय होता है। अल्प विलय का मतलब पूरी तरीके से ये जल में नहीं घुलता है, ये जल में कम घुलता है, ठीक है। इसके बाद ये गर्म करने पर सोडियम कार्बोनेट देता है और कार्बन डाइऑक्साइड गैस दे देता है। अब जिससे बना हुआ था ये वही दे देता है। क्या दे देता है?
अब ये क्या दे देता है आपको, ढंग से अच्छे से देखिए, ये सबको समझ आ रहा है कि ये क्या दे रहा है। ये N A H C O three है जिसको हमने गर्म किया, तो ये गर्म करने पर हमें क्या दे रहा है यहाँ पर N A two C O three, जिसको हम sodium N A two C O three जिसको हम बोलते हैं N A two C O three, इसको हम बोलते हैं सोडियम कार्बोनेट। क्या बोलते हैं? Sodium carbonate. तो ये हमें सोडियम कार्बोनेट देने का काम कर रहा है, प्लस ये हमें एच टू ओ दे रहा है, जल दे रहा है, और प्लस साथ में ये हमें सी ओ टू गैस भी दे रहा है। तो इस तरीके से हमें जब इसको हम गर्म करते हैं तो हमें क्या प्राप्त हो जाता है? Sodium carbonate. यहाँ पे आपका एक क्वेश्चन और ख़त्म होता है। आपके पास क्वेश्चन आएगा सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट से सोडियम कार्बोनेट किस प्रकार प्राप्त करते हैं, तो आप इसी रिएक्शन को लेकर आएंगे। आपके बोर्ड्स में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि सोडियम कार्बोनेट को सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट से किस प्रकार प्राप्त करते हैं, तो आप सोडियम कार्बोनेट को सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट से इस प्रकार प्राप्त करेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे इसका नेक्स्ट है, ये और गुण है इसका, ये लिखा हुआ है कि यह है तनु अम्लो। अम्लो अम्ल क्या होता है मैंने आप सबको पहले बताए हैं, ठीक है। क्षार क्या होता है वो भी हमने इस चैप्टर में पहले पढ़े हैं कि तनु अम्लों से क्रिया करके लवण बनाता है, जल बनाता है और सी ओ टू गैस बनाता है। ठीक है, रिएक्शन सेम वही है जो पीछे बना है। तो यहाँ पर N A H C O three जो है वो एच सी एल से रिएक्शन करेगा, एन ए सी एल बनाएगा, एच टू ओ बनाएगा और सी ओ टू गैस बनाएगा। देखिए N A H C O three जो होता है वो किस तरीके से टूटता है, तो N A H C O three जो होता है वो एन ए प्लस में टूटता है और H C O three minus में टूट जाता है। ठीक है, एच सी एल जो होता है वो H plus में टूटता है और सी एल माइनस में टूट जाता है। इसके बाद अब होगा क्या, एक बार फिर से साफ पे देख लेते हैं। देखिए N H C O three जो होता है वो एन ए प्लस और H C O three negative में टूट जाता है। एच सी एल जो होता है वो H plus और सी एल माइनस में टूट जाता है। अब होगा क्या, अब होगा ये कि Na plus है और Cl minus है, तो ये दोनों जुड़ जाएंगे। मैंने बताया था पॉजिटिव और नेगेटिव जुड़ जाते हैं, तो क्या बना लेंगे N A C L। ठीक है, इसके बाद ये आपको H C O three दिखाई दे रहा है ना, अब ये H C O three negative जो होता है वो फिर से टूटता है, और वो कैसे टूटता है कि ये हमको देता है कार्बन डाइऑक्साइड गैस। क्या देता है ये हमको? Carbon dioxide gas, C O two देता है जो कि निकल जाएगी, प्लस यहाँ पर हमारे पास बच जाएगा O H minus. क्या बचेगा? O H minus. ठीक है, अब ये O H minus इस H plus से रिएक्शन करता है और क्या बना कर देता है हमको H two O। क्या बना कर देता है? H two O। तो इस तरीके से हमारे पास क्या क्या बन गया, एक तो हमारे पास N A C L बन गया, ये Na और ये Cl। ठीक है, एक हमारे पास इस H C O three को हमने तोड़ा तो हमारे पास सी ओ टू गैस निकली, प्लस हमारे पास O H निकला और उस O H ने H two O बना लिया। तो तीन प्रोडक्ट्स निकले हमारे पास, N A C L निकला, सी ओ टू गैस निकली और साथ में हमारे पास एच टू ओ निकला। तो इस तरीके से आपने देखा कि इस रिएक्शन में तीन प्रोडक्ट्स बन रहे हैं, N H C O three और एच सी एल से एन ए सी एल बन रहा है, एच टू ओ जल बन रहा है और सी ओ टू गैस निकल रही है। सबको समझ आ गया? लास्ट है इसके उपयोग। उपयोग किस तरीके से है इसके, देखिए सबसे पहला है खाद्य पदार्थों को जल्दी पकाने के लिए। जब हमें किसी चीज़ को जल्दी पकाना होता है तो हम उसके अंदर बेकिंग सोडा डाल देते हैं, या तो ये जो आपका खाने वाला सोडा है इसको हम डाल देते हैं।
ये आपका इस पे लिखा हुआ है बेकिंग सोडा या खाने का सोडा, तो हम इसको डाल देते हैं, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट आता है बेकिंग पाउडर बनाने में, तो बेकिंग सोडा जो होता है वो बेकिंग पाउडर बनाने में भी यूज़ होता है। इसके बाद धावन सोडा बनाने में, धावन सोडा कपड़े धोने वाला सोडा जिसको हम सोडियम कार्बोनेट बोलते हैं, वो बनाने में भी यूज़ होता है। अग्निशामक के रूप में मतलब आग बुझाने में यूज़ होता है, ठीक है। इसके बाद प्रतिअम्ल के रूप में, प्रतिअम्ल मतलब कि आपके पेट में जो एसिडिटी बनती है तो उस एसिडिटी को दूर करने के भी काम में आता है, ठीक है। तो इस तरीके से आज आपने क्या पढ़ा कि सोडियम बाइकार्बोनेट क्या होता है, इसके गुण क्या होते हैं, इसके उपयोग क्या होते हैं और इसको बनाने की विधि क्या होती है। बोर्ड्स के अकॉर्डिंग ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसलिए अच्छे से इसको समझिएगा, पढ़िएगा, कोई प्रॉब्लम हो तो सॉल्व करेंगे उसको और इसको कंप्लीट कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.